और दोस्तो अब बक्त हो गया है, जब भी भी हम आपको बताते हैं, टॉप अपकमिंग स्मार्टफॉन नेक्स्ट मन्त, मतलब फरबरी 2020 में आपको कौन से कौन से स्मार्टफॉन देखने को मिलेंगे, जिनका आपने जबू से वेट करना चाहिए, दोस्तो ये सीरीज मन्त के लास्ट में लेकर गया तो बहुत ज़्यादा पॉपल उरती, आप लोगों का में बहुत ज़्यादा प्यार भी मिलता है, हाला कि दोस्तो जनवरी में आपको बहुत ज़्यादा स्मार्टफॉन देखने को नहीं मिले हैं, लेकिन फरबरी काफी ज़्यादा अच्छा होने क्या हैं क्योंकि फरबरी में आने वाल है, पर अच्छ ज़्यादा स्मार्टफॉन दोस्तों आपको इस वीडियो में कौन से इसे स्मार्टफॉन आने वाल है तो इस वीडियो को लास्त देखते रही है, नमस्कार दोस्तों मैं सिबम चौहन एक पर आपका फिर से बहुत- हमारे बास रूटक्ट चल पे जब आपको पता दो एक ऐसा स्मार्टफॉन जिसका काफी टाइम से लोग वेट कर रहे हैं वह आपको डेफिनेटली फरवरी के महीने में में बात कर रहा हूं ऑपो के उपारे में इसमें आपको 6.4 इंच की सुपर एक मुले डिस्प्ले देखने को मिलेगी बैक मैं आपको क्वार्ड केमरा सेंसर देखने को मिलेगा इसकी दोस्तों अगर मैं प्राइस की बात करूं तो 15 या 16 हजार रुपए में आएगा दो या 16,000 रुपे में आएगा दोस्तो डेफिनिटली बहुत सारे लोग इसको पर्चेस करेंगे क्या आप OPPO K5 का काफी टाइम से वेट कर रहे हैं हमें कमेंट में बताएं और दोस्तो मैं आपको बता दो चाइना में Redmi K30 5G वेरेंट उसका लॉंच हो गया था उसका 4G साथ आ रहा ही कमाल की बाद 20 प्लस 2 Megapixel की यहां पे आपको डूवल सेल्फी देखने को मिल जाएगी बहुत जादा इंटरसिंग दिता है प्राइस की दोस्तों बात करूं तो 16 या 17,000 रुपे में आपको इंडिया में देखने को मिल जाएगा 16 या 17,000 रुपे में दोस्तो आएगा और डेफिनेटली बहुत सारे लोग रेडमी के 30 4G वेरेंट को पर्चेज करेंगे और दोस्तों मैं आपको वदा दो हमारे चैनल पर पहली बार कोई वीडियो देख रहे हैं तो मोस्ट वेलकम सब्सक्राइब कर लो और बैल आकर को प्रेस कर लो कि मैं यहां पे आ आपको बैक में चार केमरे देखनों मलेंगे 64 प्रेस या 28 जार रुपे करने पड़ेंगे अगर आप A71 को पर्चेस करना चाहते हैं वहीं बात कर दोसो A51 की तो यहाँ पे आपको बेक में चार कैमरे देखने को मिलती है A51 की प्राइस की बात करूँ दोस्तो यहाँ पे 21 या 22,000 रुपे में देखने को मिलेगा वैसे दोस्तो प्राइस के साब से दोस्तो मुझे लगते हैं थोड़े सी स्मार्टफोन में गया है लेकिन सेमसंग की ब्रांडिंग आपको देखने को मिलती है और सेमसंग की ब्रांडिंग के लिए काफी सारे लोग इसको पर्शेश भी करेंगे और दोस्तों फरवरी के महिने में आपको Realme की तरफ से भी काफी सारे अच्छ अच्छे स्मार्टफ़न देखने को मिलने वाले हैं सबसे पहले जो आपको स्मार्टफ़न देखने को मिलेगा वो Realme X50 मिलेगा क्योंकि Already China में launch हो गया है 5G variant इसका India में 4G variant आएगा दोस्तों इसमें आपको खास यह दिया गया इसमें आपको back में 4 camera देखने को मिलेंगे 64 megapixel प्लस 13 megapixel प्लस 8 megapixel टू में खासल फ्रंट केमरे की बात कर दोस्तों तो 32 megapixel प्लस 8 megapixel यहाँ पे आपको dual selfie देखने को मिल जागी यह दोस्तों पूरा competition करेगा Redmi K30 से क्योंकि Redmi K30 में भी आपको dual selfie देखने को मिल जागी है यह फ्रंट वाले 20 प्लस 2 megapixel यहाँ पे आपको 32 megapixel प्लस 8 megapixel गी तो definitely दोस्तों Redmi K30 से price इसकी जादा महगी होगी इसकी price की बात कर दोस्तों तो 19 यह 20,000 रुपे में आपको Realme X50 देखने को मिलेगा और price थोड़ी सी जादा बनती भी है क्योंकि Redmi K30 से अच्छी चीज़ आपको देखने को मिलने वाली है तो दोस्तों definitely यह Realme X50 फरवरी के महिने में कमाल धमाल मचाने वाला है और दोस्तों हाँ आपको फरवरी के महिने में Realme 6, Realme 6 Pro भी आपको देखने को मिलेंगे हमने दोस्तों इस पर completely डिटेल्स में वीडियो बनाई है आई बटन में उसका लिंक दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में वाला को इसका लिंक दे दूँगा जा करके उस वीडियो को जब उसे चेक कर लें Realme 6 का अगर आप जादा जाना चाते है वैसा दोस्तों मैं आपको थोड़ी सी जानकार के लिए बता दू यह जो smartphone है वो snapdragon 710 processor के साथ आएंगे और price प्राइब दोस्तों 10 या 11,000 रुपे की है तो दोस्तो दस या 11,000 रुपे में 710 processor के साथ आएंगे दोस्तों यह budget smartphone होगे और definitely budget level की smartphone market को यह kिल करने वाले है और दोस्तों मैं आपको बदा दो तो अगर आपने भी तक इस वीडियो को लाइक नहीं गया तो लाइक करो और दोस्तों के साथ इस वीडियो को सेयर जरूर से करता है क्यों लोगों को ही पता चाल सके कि फरवरी के महीने में कौन से कौन से स्मार्टफोन आपको देखने को मिलने वाले हैं और दोस्तों जो मैं आपको अगला स्मार्टफॉन बताने वाला हूँ डेफिनेटली आप लोगों को पसंद आएगा मैं बात कर रहा है मी नोट 10 के वारे में ये एक बबाल स्मार्टफॉन है दोस्तों और ये फरबरी के महीने में आता है ये डेफिनेटली पूरी मार्केट को किल करेगा सबसे पहले दोस्तों मैं आपको यहाँ पर बताना चाहँगो इस स्मार्टफॉन में क्या क्या अच्छी चीज़े दीगे तो बात करें डिस्पले की यहाँ आपको 6.4 इंच की सुपर एमूलेट डिस्पले देखने को मिलती है साथ जाद यह डिस्पले आपको कर्व डिस्पले देखने को मिलती है डिस्पले काफी ज़्यादा अच्छी लगती है देखने में कैमरा जो है इसके जो सबसे ज़्यादा बबाल मचाने वाले है इसमें आपको back में 5 camera देखने को मिलने वाला है जिसका rear sensor 108 mega pixel का है 108 mega pixel का दोस्तो ये camera level smartphone रहने वाला है बहुत ज़्यादा ठंगड़ा रहने वाला है व्यासे दोस्तो आपकी जानकारी के लिए हम बता दें इस वीडियोमें आपको नहीं बता सकते हैं इस पर हमने completed details में एक वीडियो बनाई है जिसका link मैं आपको आई बटन में दे रहा हूँ डिसके स्रॉक से में पिन कर रहा हूँ जाकर के एक बार Mi Note 10 की वीडियो जरू से देखे हैं और देखे हैं कितने अच्छ अच्छ इसमें आपको camera देखने को मिलना है प्राइज उसने में आपको बदाद हूँ ये 25 से लेकर के 30,000 रुपे की बीच में ही आने बाला है तो सोचिए 25 या 30,000 रुपे में आता है इंडिया में और 108 में का पिक्सल पेंटा केमरा स्मार्टफोन, कर्वर डिस्प्ले, सुपर एमुलेट ये दोस्तो बहुत ज़्यादा थंगड़ा स्मार्टफोन है डेफिनिटली लोग इसको बहुत ज़्यादा परशेस करने वाले हूँ काफी टाइम से लोग इसका वेट भी कर रहे है मैं दोस्तो थोड़ा सा इसलिए से स्मार्टफोन के बारे मैं जादा बोलो हूँ क्योंकि ये वाकी में अच्छा है और दोस्तो जो मैं आपको अगला स्मार्टफोन बताने वाला हूँ इसका काफी टाइम से लोग वेट कर रहे हैं मैं बात कर रहा हूँ पोको F2 के बारे में मैं आपको दोस्तो बता दू ये स्योमी का ही ब्रांड था लेगी स्योमी ने इसको अब अलग कर दिया है मैं आपको पोको के बहुत सारे ब्रांड आपको देखने को मिलेंगे हो सकता है आपने पहली बार सुन रहे हो या पहले से सुना हो मैं बात कर रहा हूँ IQ के बारे में IQOO की तरफ से भी आपको फरवरी के महीने में अच्छे-च्छे smartphone देखने को मिलेंगे मैं आपको दोस्तों एक चीज बता दू हम बात कर दे रहते हैं कि सबसे पहले 5G smartphone कौन लेकर आएगा इंडिया में तो मुझे तो ऐसा लगता है IQOO सबसे पहले 5G smartphone लेकर आने वाला इंडिया में क्योंकि जो smartphone है IQOO के वह आपको दो स्मार्टफोन फरवरी के महीने में देखने को मिलेंगे और ऐसा दोस्तों बताया सबस्क्राइब कर दो सबस्क्राइब कर लो और बेल आगन को प्रेस भी कर दो सबस्क्राइब कर दोस्तों के साथ सेयर कर देना मैं मिलेंगा आपको नए अंटरसिंग वीडियो के साथ आप तके लिए गुडबाई